Hello guys to another video of HERETOGUIDE। और मैं आपको आज गाइड करूंगा कैसे आप WordPress पे website बना सकते हैं, वो भी बिना कोई Coding के और बिना कोई प्रायर नॉलेज के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप ये मेरी website देख रहे हैं heretoguide.in, मैंने यहाँ पर एक पोस्ट डाला हुआ है जिसमें मैंने कि कैसे एक website बन जाता है उस पर पोस्ट डाला हुआ है, आप देख सकते हैं। अब जैसे कि सबसे पहली जो चीज़ हमें एक website बनाने से पहले जाननी होती है वो होती है कि एक URL क्या है। जैसे आप मेरी website देखेंगे जिसका नाम है heretoguide.in, इसमें जो HERETOGUIDE है इसको कहते हैं Domain name, और जो .in है ये होता है एक्सटेंशन। मतलब अलग अलग कंट्री का अलग अलग एक्सटेंशन होता है। जैसे .in India का है, .pk Pakistan का है, .us US का है। ये कंट्री स्पेसिफिक होता है, बट आपके बिजनेस को लेके भी अगर मान लीजिए आपका जो मेन टारगेट है, मेन टारगेट ऑडियंस है वो इंडिया का है, तो आप कोशिश करिए आप .in रखिए, क्योंकि फिर जो आपकी कंपटीशन हो जाएगा वो थोड़ा लेस होता है एज़ कम्पेयर टू .com। पर अगर आपको सही रेट में अगर .com मिल जाता है तो उसमें भी लेने में कोई हर्ज नहीं है। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक Domain name ले लेना है। Domain name लेने के लिए आपको क्या करना है कि जैसे कि आप, मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, तो आप उसमें अगर क्लिक करेंगे या फिर आप स्पेसिफिकली अपने ढूंढ ही सकते हैं। इसमें आपको आके क्या करना है, सबसे पहले आपको एक Domain name खरीद लेना है। होम पे आएंगे, Domain name आके रजिस्टर न्यू डोमेन, आपकी website पे आप लॉगिन करके यहाँ पे आप जो भी Domain name चाहते हैं आप सर्च कर सकते हैं। उसके बाद आप सर्च कर लेंगे, जैसे एक स्पेसिफिकली आपकी ई कॉमर्स website चलती है सेम वे में आप इसमें आप परचेज कर सकते हैं। उसके बाद जो दूसरी चीज़ हमें लेनी होती है उसे कहते हैं hosting. Hosting क्या होता है चलो जानते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप किराए पे कहीं रहते हैं तो आप अपने मकान मालिक को जैसे रेंट देते हैं उस जगह पे रहने के लिए, वैसे ही आप hosting प्रोवाइडर्स को पैसे देते हैं ताकि आप उनके सर्वर पे अपनी website होस्ट करवा सकें। तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमने डोमेन लेनी है, उसके बाद हम hosting लेनी है। hosting के लिए अलग अलग ऑप्शंस हैं, पर मैं अगर आपकी स्टार्टिंग रेंज कम है, आपका बजट कम है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप शेयर्ड वेब hosting देखिए। यहाँ पे आके जैसे देखिए इसके जो रेट्स होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं, तो यहाँ पे स्पेसिफिक थोड़े बहुत रेट्स हैं, बाकी आपके बजट के अकॉर्डिंगली आप ज़्यादा हाई रेंट में भी जा सकते हैं। शेयर्ड ना करके आप विंडो hosting, क्लाउड hosting जो भी आप लेना चाहें ले सकते हैं। सब इसके बाद आपको क्या करना है, आपने डोमेन ले लिया, hosting ले लिया, आपका जितना भी खर्चा होना था, जितना भी पैसा लगना था यहाँ तक लग चुका है। अगर आपको कंटेंट लिखना आता है, आपको खुद website बनाना चाहते हैं, तो आपका इस पॉइंट ऑफ टाइम के बाद आपका कोई भी पैसा खर्च नहीं होगा। तो हमें क्या करना है जानते हैं। अब जैसे ही आप Domain name hosting ले लेंगे, आपका hosting जो प्रोवाइडर है वो आपको मेल भेजेगा। जैसे कि देखिए आप, मैं ईमेल पे जाता हूँ, उस मेल में आपको वो जैसे देखते हैं, जैसे देखिए, आपको एक मेल आएगा जिसमें आपके सी पैनल के लॉगिन डिटेल्स प्लस आपके नेम सर्वर्स होंगे, जिसको DNS भी कहा जाता है। आपको क्या करना है, इसके बाद जहां से भी आपने Domain name लिया था वहां पे जाना है, Domain name पे जाके सेटिंग्स पे जाके जहां नेम सर्वर का ऑप्शन जहां आ रहा है वहां पे जाके यहां पर अपने नेम सर्वर्स अपने मेल से कॉपी और पेस्ट करके यहाँ पे लगा देने हैं। उसके बाद आप जब चेंज नेम सर्वर्स करेंगे तो आपकी साइट लाइव होना स्टार्ट हो जाएगी, प्रोपोगेट होना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है please be aware changes can take up to 24 hours to propagate, but आपको इतना समय नहीं लगेगा, मेनली 2 से 3 घंटे के अंदर आपकी website लाइव हो जाएगी। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद हमें अपना सी पैनल खोल लेना है। तो वहीं आपको फिर से उसी मेल पे आना है, अपना सी पैनल लिंक यहाँ पे आपको दे दिया होगा, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आईडी और पासवर्ड दोनों कॉपी पेस्ट कर लेने हैं और सी पैनल में जाके लॉगिन कर लेना है। सी पैनल में लॉगिन करने के बाद आप जैसे ही नीचे की तरफ आएंगे तो जहाँ पे लिखा है सॉफ्टकुलस ऐप्स इंस्टॉलर, यहाँ पे एक WordPress का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल now पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे वर्जन चूज कर सकते हैं, आपकी website का URL जो भी होगा, आपका साइट का नाम, यहाँ पे जो जैसे मेरी website HERETOGUIDE है तो मैं यहाँ पे HERETOGUIDE लिख लूँगा, साइट के डिस्क्रिप्शन लिख लेंगे, फिर उसके बाद एडमिन यूज़र नेम और पासवर्ड लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ से चाहे तो आप कोई भी थीम चूज़ कर सकते हैं, चाहे ना भी करें आप अपने WordPress के डैशबोर्ड पर जाके भी कर सकते हैं। फिर आप इंस्टॉल पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद क्या होगा, आप अपनी website पे चेंजेस कर सकते हैं WordPress के थ्रू। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद हमें लॉगिन कर लेना है। सिंपल अपना URL लिख लीजिए अपनी website का, जैसे कि मेरी website का है heretoguide.in/wp-admin लिख लेंगे तो आप अपने WordPress पे लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर आपका मेरा जो लॉगिन हो रखा है उसका लॉगिन कर लेंगे, आप एक डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। डैशबोर्ड पे आने के बाद सबसे पहली जो चीज़ आपको करनी है, अगर आपने थीम चूज नहीं करी है तो अपीयरेंस पे आना है और थीम्स पे आना है। थीम्स पे आने के बाद आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना है। ऐड न्यू क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं अगर कोई स्पेसिफिक थीम आपके माइंड में है, या फिर आप देख भी सकते हैं स्क्रॉल करके। अब मान लीजिए आपने कोई website सेव आपको पसंद आई और आपने लोड कर ली। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, बस इंस्टॉल कर लेना है और एक्टिवेट कर लेना है।
अब जैसे कि देख सकते हैं, मैंने अपनी website पे ऐशे ब्लॉग थीम WP royal की तरफ से जो है वो इंस्टॉल कर रखा है। इसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप जो है, आपको कुछ टर्म्स है, जैसे कि ये पोस्ट है, मीडिया है, पेजेस है, कमेंट्स है। पोस्ट में क्या होता है, जो भी आप पर्टिकुलर पोस्ट डालेंगे उसके बारे में है। मीडिया मतलब जो भी आप मीडिया मतलब इमेजेस, वीडियोस जो भी डालेंगे। पेजेस मतलब आपकी जो website के पेजेस हैं। कमेंट्स जो आपकी website पे कमेंट आते हैं, ये तो प्लगइन्स है, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। अपीयरेंस, आपकी website की अपीयरेंस कैसी दिखनी चाहिए। उसके बाद आपके प्लगइन्स, यूजर, टूल, सेटिंग्स, इसके बारे में हम बाद में बात करते हैं। सबसे पहले आपको थीम एक्टिवेट करने के बाद क्या करना है, अपीयरेंस पे आकर थीम्स के नीचे जो कस्टमाइज ऑप्शन है उस पर क्लिक कर लेना है। कस्टमाइज पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे जो नेविगेशन एरिया आप देख रहे हैं, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आपको मिलेंगे। हर एक थीम के अलग अलग अवेलेबल ऑप्शन होते हैं, कुछ में कम होते हैं, कुछ में ज़्यादा होते हैं। तो ये डिपेंड करता है मेनली आपकी थीम पे। ये मेनली जो थीम होती है फ्रीमियम होती है, मतलब फ्री भी होती है और प्रीमियम भी होती है। आपके बजाय अगर आपको लगता है कि आपको प्रीमियम पे पैसा खर्चना चाहिए तो आप वो भी कर सकते हैं। अब क्या है, ये आपका ये साइड वाला आपका प्रीव्यू विंडो है, यहाँ पे आपको सब कुछ दिखेगा। आप जो भी यहाँ करते जाएंगे तो आपको क्या करना है, एक एक करके यहाँ से पूरा जो भी मेन्यू है यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आपका, उस पर स्क्रॉल डाउन करके हर चीज़ देखते जाना है कि कौन सी चीज़ क्या कर रही है और अपने हिसाब से सेटिंग्स कर है। जैसे देखिए स्किन्स पे हम आते हैं तो डार्क स्किन है जैसे मैंने चूज़ करा है। डिफ़ॉल्ट जो स्किन था वो वाइट टिश था, मुझे पसंद नहीं था, मैंने ये चेंज कर लिया। वैसे ही आप करते, जैसे देखिए आप जो जो आप यहाँ पे चेंजेस करते जाएंगे, यहाँ पे प्रीव्यू विंडो पे देखते जाएंगे, उसके अकॉर्डिंगली आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद जैसे देखिए अब फिर से डार्क कर लिया मैंने। इसके बाद अब जैसे हम और भी ऑप्शन कुछ देख लेते हैं। कलर्स हो गए आपके, मतलब टेक्स्ट कलर्स हो गए, यहाँ पर जनरल लेआउट मतलब आपका जो ब्लॉग पेज का लिस्ट स्टाइल होना चाहिए। जैसे ये देखिए नीचे ये लिस्ट स्टाइल है, ये लिस्ट की जगह आप कॉलम भी स्टाइल कर सकते हैं, जैसे इस वाली थीम में। जैसे देखिएगा अभी आप चेंज होते हुए इसको, ये देखिए अभी कॉलम स्टाइल हो गया। अब मैं नहीं चाहता, मैं लिस्ट स्टाइल ही चाहता हूँ तो मैं लिस्ट स्टाइल रख सकता हूँ। अब ये हेडर की विड्थ मैं फुल चाहता हूँ, कंटेंट चाहता हूँ, बॉक्स चाहता हूँ। जैसे फीचर स्लाइडर है, जो मेरा ये फीचर स्लाइडर आप देख सकते हैं, ये हिस्सा, इसको मैं बॉक्स चाहता हूँ या फिर मैं फुल चाहता हूँ। फुल चाहूँगा तो देखिए पूरा फुल हो जाएगा, फुल कवर कर लेगा। ये देखिए ऐसे ही करके आपको ये सब चीज़ें स्क्रॉल करके देखते जाना है कौन सी चीज़ क्या करेगी और अपने हिसाब से आप एडजस्ट करते चलेंगे। अब देखिए टॉप बार, नेविगेशन बार ये क्या है, फिर आपकी हेडर इमेज, ये जो हेडर एरिया होता है। इसके बाद आपकी साइट आइडेंटिटी मतलब आपका लोगो, आपका टाइटल, आपका टैगलाइन, आपका साइट आइकन जो ऊपर यहाँ पर है।
उसके बाद आपका सिंगल पोस्ट, ब्लॉग पेज, वैसे ही करके आपको सारा मेन्यू देखते जाना है और अपने हिसाब से, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको सेलेक्ट करके पब्लिश कर लेना है। इसके बाद क्या करेंगे, हम बैक जाएंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें पेजेस पे आना है और ऐड न्यू कर लेना है। अब जैसे मेरी website पे आके देख सकते हैं, मेरे ये स्पेसिफिक पेज है, जैसे होम पेज, कॉन्टैक्ट मी। अब जैसे कि आप चाहते हैं कि इसके साथ में एक प्राइवेसी पेज भी हो कि जिसमें आप प्राइवेसी टर्म्स के बारे में लिख सकें, एक अबाउट अस पेज हो, तो कुछ नहीं करना आपको, ऐड टाइटल पे अपना जो भी पेज का नाम है, जैसे मान लीजिए मैं अबाउट अस पेज बनाना चाहता हूँ, अबाउट अस पेज लिखा, जैसे कि we at HERETOGUIDE will guide you through all your difficulties. इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, पब्लिश कर लेना है। अब इसको आप छोड़ दीजिए यहीं पे। इसके बाद हम क्या करेंगे, आपको जितने भी पेजेस बनाने हैं, about us, home, contact us, सब बना लीजिए। अभी कुछ नहीं करिए, अब कुछ भी एडजस्टमेंट्स, कुछ भी सेटिंग्स में छेड़िए, कुछ भी इंफॉर्मेशन अभी ना डालिए, बस आप इतना करके छोड़ दीजिए। इसके बाद हमें क्या करना है, पोस्ट पे आना है और यहाँ पे कैटेगरीज लिखी है, कैटेगरीज पे आना है। अब जैसे कि देखिए मेरे website पे कैटेगरीज हैं edu blog, tech blog, home decor blog. आप मेरे यहाँ पे देख सकते हैं edu blog category, digital marketing category जो सब कैटेगरी है, home decor, tech blog, phones. अब जैसे कि मान लीजिए मैं एक नई कैटेगरी बनाना चाहता हूँ जिसका नाम है एंटरटेनमेंट ब्लॉग। इसका स्लग भी सेम रखिए। पेरेंट कैटेगरी इसकी कोई नहीं है। पेरेंट कैटेगरी मतलब किसी की आप सब कैटेगरी, इसमें एड्यू ब्लॉग में आप देख रहे हैं डिजिटल मार्केटिंग मेरी एक सब कैटेगरी है, फोटोग्राफी मेरी एक सब कैटेगरी है, टेक ब्लॉग्स में मेरा फ़ोन एक सब कैटेगरी है। इसकी कोई भी एक पेरेंट कैटेगरी नहीं है तो यहाँ पे मैं छोड़ दूंगा। ऐड न्यू कैटेगरी पे क्लिक कर देंगे आप। उसके बाद एक मान लीजिए मेरे को एक मेरा जो एक पोस्ट है जो एंटरटेनमेंट ब्लॉग का है वो नॉवेल्स पे है, तो जैसे मेरा एक सब कैटेगरी बनाऊंगा मैं नॉवेल्स। देखिए नॉवेल्स, स्लग सेम रखिए, पेरेंट कैटेगरी इसकी एंटरटेनमेंट ब्लॉग है, ये एंटरटेनमेंट ब्लॉग के अंडर आता है। इसके बाद डिस्क्रिप्शन आप कुछ ना डालें चाहे तो। उसके बाद ऐड न्यू कैटेगरी क्लिक कर देंगे और आप देखेंगे कि एंटरटेनमेंट ब्लॉग की सब कैटेगरी बन गया है नॉवेल्स। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें पोस्ट पे आना है। पोस्ट पे आने के बाद आपको एक पोस्ट राइट कर लेना है। जैसे कि मान लीजिए, जैसे मैंने आपको बोला अभी नॉवेल्स मेरा एक पोस्ट है, see different types of novels, ये मेरा पोस्ट है मान लीजिए। अब इसके इधर आके आपको दो तीन चीज़ों पे ध्यान रखना है, जैसे कि आपका ये हमारा पोस्ट है। इसके बाद डॉक्यूमेंट पे देखिए, सबसे पहले जो आपको चीज़ ध्यान रखनी है, जो हमेशा आपको करनी है, इसकी कैटेगरी साथ ही साथ में आपको लगा देनी है। सेट कैटेगरी आपको कैटेगराइज करते चलना है, नहीं तो आपका पोस्ट होगा ना जो शो नहीं होगा आपकी स्पेसिफिक कैटेगरी में। अब मेरी जो कैटेगरी है नॉवेल्स है एंटरटेनमेंट ब्लॉग में, तो मैंने ये चूज़ कर लिया। उसके बाद हमें यहाँ पे टैग्स लिख लेने हैं, फीचर इमेज यूज़ कर लेनी है, यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं वो हम आगे एक और अलग पोस्ट में बात कर लेंगे। इसके बाद मान लीजिए आपका ये पोस्ट रेडी हो चुका है। उसके बाद हमें क्या कर देना है, इस पोस्ट को पब्लिश कर देना है। मान लो ये पोस्ट आपने पब्लिश कर दिया, अब आपके पास सब कुछ आ गया। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आपको करनी है वो करनी है एक मेन्यू बनाना है। मेन्यू बनाने के लिए आपको क्या करना है, अपीयरेंस पे आना है, मेन्यू पे आना है। अब इस मेन्यू में आप चीज़ें ऐड करते जाएंगे जो आप बनाते जाएंगे। जैसे कि मेरे ये पहले से मेन्यू में चीज़ें एडिड हैं। अब मान लीजिए जैसे मैं इसमें एक कैटेगरी ऐड करना चाहता हूँ जो मैंने अभी बनाई, नॉवेल्स और एंटरटेनमेंट ब्लॉग। इसको हम ऐड टू मेन्यू कर देंगे तो ये यहाँ पे नीचे दिख जाएगा आपको मेन्यू में। अब जैसे कि मान लीजिए मैंने पोस्ट भी इसमें डालना है, जो मैंने अभी पोस्ट बनाया था नॉवेल्स नाम का, जैसे आपको ध्यान है, ये नॉवेल्स पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे टिक कर देंगे, ऐड टू मेन्यू कर देंगे, तो यहाँ पर आपको नीचे मेन्यू में नॉवेल्स का पोस्ट दिख जाएगा, यहाँ पे पोस्ट लिखा भी। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद अगर मान लीजिए आप चाहते हैं कि कोई मेन्यू आइटम आपकी सब कैटेगरी बन जाए, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको उसको स्लाइड कर देना है। जैसे कि देखिए इसको मैंने स्लाइड कर दिया तो ये एंटरटेनमेंट ब्लॉग की नॉवल सब कैटेगरी बन गया है। और अगर आप चाहते हैं ये पोस्ट उसके अंदर चले जाए तो आपको और स्लाइड कर देना है। अब जैसे कि आप देखेंगे, अब मैं इसको सेव मेन्यू कर दूंगा। अब हम अपनी website पे आएंगे, यहाँ पे देखिए अभी आप कुछ भी नहीं दिख रहा। अब हम इसको बैक करेंगे, रिफ्रेश किया हमने, ये देखिए एंटरटेनमेंट ब्लॉग जिसकी सब कैटेगरी है नॉवेल्स और हमारा पोस्ट है नॉवेल्स, ये सारी चीज़ें इसमें अलाइन हो गई। अब ऐसे ही आप अपना जो अबाउट अस आपने पेज बनाया था वो पेज भी आप मेन्यू में ऐड कर लेंगे। जैसे ये देखिए ऐड टू मेन्यू, यहाँ पे सेव मेन्यू कर लेंगे, नीचे देख के यहाँ पे अबाउट अस आ गया, सेव मेन्यू कर लेंगे। अब इसमें जाएंगे, आप रिफ्रेश करेंगे तो पाएंगे कि अबाउट अस भी यहाँ पे मेन्यू में ऐड हो चुका है। जब हम एंटरटेनमेंट ब्लॉग को खोलेंगे तो इसके अंदर जो हमें पोस्ट हमने बनाया था नॉवेल्स वाला वो दिखेगा, और वैसे ही स्पेसिफिकली जो हमने नॉवेल्स के अंदर पोस्ट रखा था वो भी हमें वहीं दिखेगा, क्योंकि हमने दोनों सब कैटेगरी चूज करी थी। ये देखिए see different type of novels आपको दिख रहा है। वैसे ही अबाउट अस पे आएंगे, आपको अबाउट अस में ये दिखेगा जो आपने लिखा है, बट आप अपने हिसाब से अपनी चीज़ें। तो हमने सबसे पहले क्या किया, हमने Domain name खरीदा, थीम चूज़ करी, उसका अपीयरेंस सेट किया, उसके बाद हमने पेजेस बनाए, कैटेगरीज बनाए, पोस्ट करे। अब क्या करेंगे, आप जैसे जैसे पोस्ट करते जाएंगे वैसे वैसे आपके चीज़ें बढ़ती जाएंगी। जैसे देखिए ये मैंने पोस्ट अभी किया था नॉवेल्स, यहाँ पे आ चुका है, इसमें मैंने कोई फीचर इमेज यूज़ नहीं करी इसलिए आपको दिख नहीं रही। वैसे ही आप करते जाएंगे तो आपको फीचर इमेज भी दिखती जाएगी और पोस्ट आपका website बढ़ते जाएगा। अब चलो हम बात करते हैं कि मेन्यू कैसे सेट करने हैं। तो जैसे कि आप देखिए, आपको मैं अपनी website पे एक लेआउट दिखाऊंगा जो आप मेरा लेआउट था सिंपल सा। ये देखिए, जैसे आप इसमें देख सकते हैं सबसे ऊपर टॉप नेविगेशन मेन्यू बार होता है, नीचे मेन नेविगेशन मेन्यू बार होता है। अब कोई कोई website में एक से ज़्यादा मेन्यूज होते हैं, कोई कोई में नहीं होते। तो जैसे मैंने सिर्फ ऊपर टॉप नेविगेशन पे लगा रखा है, आप चाहे तो मेन नेविगेशन में लगा सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना है, अपीयरेंस पे आना है, फिर कस्टमाइज पे आना है, कस्टमाइज पे आकर मेन्यूज पे आना है, मेन्यू पे आके व्यू ऑल लोकेशन आप देख रहे हैं, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे मैंने टॉप मेन्यू सेलेक्ट कर रखा है, मेन्यू 1 जो हमने लिखा था, वैसे ही आप मेन नेविगेशन में भी चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर आप मेन नेविगेशन में भी आ जाएगा। ये देखिए, आप चाहते हैं फुटर मेन्यू में भी आ जाए तो आपको फुटर मेन्यू में भी दिख जाएगा। अपनी website की स्पेसिफिकेशन के हिसाब से आप देख सकते हैं। ये देखिए फुटर मेन्यू में भी दिखने लग गया आपका। तो वैसे ही अपनी website की स्पेसिफिकेशन के हिसाब से आप पोस्ट करते जाइए, मेन्यू बढ़ाते जाइए। जैसे जैसे आप चीज़ें बढ़ाते जाएंगे आपकी website फिल होती जाएगी और डेवलप होती जाएगी। इसके बाद हमारी website को लेके, वेबसाइट मेकिंग को लेके सिर्फ एक चीज़ रह गई है जिसको हम कहते हैं विजेट्स। जैसे आप मेरी website पे आएंगे देखेंगे ये न्यूज़ लेटर विजेट, ये अबाउट your card की इन्फॉर्मेशन के बारे में मैंने एक विजेट बना रखा है, ये मेरी कैटेगरीज है, ये एक सर्च है, ये सारे विजेट्स होते हैं। आपको विजेट्स लगाने के लिए क्या करना है, कस्टमाइज में एक ऑप्शन नीचे दिखेगा आपको विजेट्स, इधर आप विजेट की लोकेशन, जैसे राइट साइड बार जो ये वाला एरिया है, लेफ्ट साइड बार जो ये वाला एरिया है, फुटर एरिया ये नीचे वाला एरिया, आप लोकेशन डिसाइड कर सकते हैं। और यहाँ पर कौन कौन से आप विजेट्स चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आर्काइव्स है, ऑडियो है, कैलेंडर है, कस्टम है, न्यूज़लेटर है, जो भी आप विजेट लगाना चाहें। आज हमने बात करी कैसे आप website बना सकते हैं एक theme based website. Theme based website का ये फ़ायदा है कि जो website की थीम है वो आपका लेआउट पूरा डिसाइड करती है। लेआउट मतलब ये चीज़ कि कौन सी चीज़ कहाँ होगी, हेडर एरिया कहाँ होगा, मेन्यू बार कहाँ होगा, स्लाइडर एरिया कहाँ होगा। बट एक और तरह की website मेकिंग होती है जो आपके थोड़ा हैंड्स ऑन होती है, उसमें आपको खुद पेज बनाना पड़ता है। उसके लिए हम यूज़ करते हैं एलिमेंटोर प्लगइन। वो भी बेसिक सा ड्रैग एंड ड्रॉप बिल्डर है, इतना कोई मुश्किल नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप एलिमेंटोर पेज बिल्डर से एक website बना सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई और आप चाहते हैं मैं ऐसी ही वेब रिलेटेड वीडियो बनाता रहूं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मेरे सोशल मीडिया चैनल्स पे फॉलो कीजिए।